जया गुरु देवा, जगत गुरु देवा जगत गुरु देवा, जगत गुरु देवा, जगत गुरु देवा जयान युतं महंतं, निम्मार कधर्म परिवर्धन जोति रूपं, स्रीमज जगत गुरु देवा, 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 जगत गु देदिप्यम उगल चरणार बेंदमा यो पांचवो तिक दिहालाई सदार सरवदा समरपण गर दै प्राधस्मरणिय परमपोज्यबा जगतगुरु महरास्त्रेका उगल चरणार बेंदमा शदत दन्डबत नमन गर दै समाध्रणिय भक्त सज्जन महानुभाफरु हरेक दिन्जहिं आजबनी प्रातकाल को योशुव समयमा जगतगुरु संदेश नामक कारिक्रम लियर हमें उपश्ति द्वहिसके कासु आद्रणिय सज्जन महानुभाफरु अकाल मृत्यु हरणं सर्वव्यादि विनाशनं साल ग्राम जलंपित्वा पुनर जन्मन विध्यते साल ग्राम भगवान को जल्लाई पान गरने वाला व्यक्तिले फेरी जन्मन परदैयं इदेरे महिमाहरु पुजय पार जगत्गुर महाराश्त्री कास्त्री मुखरवेंद बाठ अवहजुले सुन्न पावन हुने शा आद्रणिय सज्जन महानुभाब मुक्तिनाथ को समीप मारायेको निलाद्री पीट जगत्गुर आस्रम जुम्सुम्मा आस्रम को समुद घ भाटन मंदिर को स्थापना गरेर संपुरण व्यवस्थालाई सुचारु गराईर पुजय महराश्त्री चतरधाम सवारी हुल वक्षन भाय गोश्व तर चतरधाम बाठ जगत्गुर महराश्त्री कास्त्री मुखारविंद बाठ हजुर हरुका लागी साल ग्राम सरवेश भागवान को पाबर महिमा हमिले पस्कने जमर को गरेकासुं ताउनो साधरने मान बाबरु अबको कारियक्रम प्रातस्मरड ये परमपुच्चिपाद जगत्गुर महराश्त्री कास्त्री मुखारविंद बाठ नेस्त्री चतर्वेश्वर साल ग्राम महिमा शायरी बैस्वे नेगे दिनी वा शाल ग्राम मा हमिले ब Damit जीबिडाविंद जगजाओसु सामर्ठ वहागवान तुलशी रे साल ग्राम मा ज SUBSCRIBE तो शालख्राम को चर्चा, तो सालख्राम को महीमा , गुश्ति महारानी तुलशी को महीमा मुक्त कंठले сталme up. बियाज़च ब्लयन भाइक़ हो चाहँ सालख्राम प्रभूको उत्पत्ति वहयुक शरिए। This महत्तवपुणप्र भिसै ४ बरहा पुरा में इसको लामु कथा चब एक समय को कुरू मनों गंडक नाम्बरे का बड़े तपस्वरी शी हैं एक दम ब्रह्म ज्यानी भजनानंदी तपर्म बितराग संत हुनुंत्यों तरवा ग्रियस्त हुनुंत्यों संत भायरबनी बितराग उनुंत्यों परफ पवि श्या ब्रह बितराग संत भिनुग ज्यान थे जन्मांट्र सता व्यास्ता मिथ्या एक संत भाशना फंध्यों संत भाशनन हुludर HERE इस कानले दियाविमान छोड़ेर तपश्यमा लागनु भयो तपश्या को फलसरूब उमा के पत्निबाट अरदांगिनी बाट एक दिन दिव्य कुमारी को जन्म भयो तिनको नामतियो गंडक नामबरेके रिश्री की छोरी गंडकी शानही देखि बढदाय जानुब बड़ा प्रेम भगवानमा अनुराख थियो माको भगवत प्रवृत्य थियो माको संसार आसक्त थेना तेस्ती शुकमारी कुमारी बढदै जानुब दस एकार बशको बाट उसलागा शालै तिब्र भगवत प्रात्य को इच्छा लागो मुक्ति दामदर हिमाल भन्चाओं जला गौवगिरी परवत पनी पुरायमा वन्येक होचा ते गौवगिरी परवत को तरटिमा बसे रहा कठोर तपश्या गर्नुव दसजार बरस तपश्या गर्नुव कल्पनाय दसजार बरस उल्ये उल्ये का आयो लंबा उन्थे प्राण मनुच्य रूं रिष्मनी अरू देव्य अज्जार बसेच्त सज्णार बीट तपश्या गर्नुव त भगवान श्यामरू शुंदर स्रीक्ष्णा प्रकटनुव वागवान श्रीक्रिष्णा मनुव भन्णुव हे देभी सत तपश्या बलओमा खोशिमन जन्व मागर प बगवान लिमन्त था स्तु तिम्रो इच्छा पूरा हुने चा भगवान स्री किष्ण गंडकी का गर्मा प्रवेशी गर्नु भयो। तेश पचाली कावान तर्मा भक्ता नुग्रह काला तव गर्व गतस्त दाहा। परवत्राज हिमालय स्वें आउन Gibson समुंद्र जलनिदी समुंद्र खढ़ाए। साथि समुंद्र हरु मुर्तिवान व oppression मुरूपासमुंद्र हरु सरोबर हरु सब नदी तारागंगा यमना हरु सब मुर्तिवान व playful व भब्बशंग विशाल श्वएम ब्रह्मा जितवारा गंडकर गंडक कर लवन समुद्र को विवाया गरिदीनु भयो तो विवाया संपन्न वहिशके पचे कालंत समय रवाई जानदा केरी गंड की गागरवाट अध्भूत बालक को उदै भयो जल्लाय आई भन्चों साल ग्राम आकाजब्ड दुंदुई बजे नगळा पजे संक गोश भयो देवत लें भ splend इन घरॅट आध्म हमें नराय बसनों समोक्तिनात मा भसनों सभी नारान भसन मा पजेros विश्ण भगवान निलागीरे गोलो जाता हो श्री क्रिष्ण को दाम निलागीरे में साला ग्राम वात भाताना वैशन बस नुदुनुच, मुक्तिनाटमें विष्ण को बस नुदुनुच समय वित्य हो गोलोग बाट आये गोलोग बाट आये क्रिश्ण साल ग्राम बनी भाग्य साले गंड की को काख मा खेल न बनी वगवान आउनु गंड की पुत्र वायर गंड की नंदन वायर तमाम लिलाहरु भये अन्तिमों होगवान साल ग्राम निलगिरी परबत मा माता तुलसिका सासना बब्य विवाव भयोवाका उमाको यो पुखराको पुष्करावे तीरत मा साल ग्राम तुलसाले विशाल जरकिडा हरु गर्न भो नरर नान मासा पुष्र हिमाल भायर त्या प्रकण भये दुट्यात चुच्चारु नरर नान को तो अवतार हो साक्ष्यात भगवति दुरिगा अन्नपुणा परबद भायर अन्नपुणा हिमाल भायर प्रकण हुनुबवाववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव अनन्ता अन्ता गौहरूप्रक्र नौ लाग गाय प्रकड़ गरनुबौ तेम बला जिव दय दुद दुहन गरनुबौ यज्य माक पुले स्ट्पुललाई दिनुबौ तुलो यज्य संपन्न बला भगवान तेम बला बिदाई भायर निलगिरी परबतमा आउनुबौ समय बित्ताई गए बित्ताई गए अन्तिम्मा भगवान ले इहलिला पूरा गएर गोलोग धाम जाय बला भयो तेस बला मा आपनी माता गंडकी लाए दिव्य बिमान मा राखे रा पुना गौगिरी परबत दामदर कुंड को उत्तर हिमाले मा लगे रा भगवान धर्म को माताले भगवत धाम गमंगरे को देखे रा भगवान श्याम सुन्दर लाई पनी बैराग्या आयो कि इन्चित मन खिन्न भयो वाले विचार गरनुब अमा दिव्य धाम लाई प्राप्ति गरनुब भवन्य सुचर आखुपनी सुधाम पुना प्रस्थान गरने इचा गरन मेरो सुरूप अंकित गर देःओ म सचरूप को मेरा सचरूप को चिन्नलां शात गर देओ वन्युप ते कर दsoo ना इस बिचार वाया आओं पनी तो गंड़की का जल्मा प्रवेश कर नुब थे बदर कीत नाम बरेगो का विचेवा अर ते स्वित्र जिव श्या विश्य कर पुत्र आउन वायको नाम कृष्ण लाइ जन्माउने गंड के कृष्ण गंड की नाम प्रसिद्ध भयो क्रिष्ण गंड की कल कल बग्नता अलनु भो भगवान तेस जल मा प्रवेश गरनु भो गरिशके पाची भगवान तिया नौनु भो त्यान अंतर जल निलागिरी आपना परिजन हरला विमान में आखर दिभ्य गोलोग धाम जानुभो तेस पता निलगिरी परवत में संपुड हिमाख्छादित भयो भगवान को दिभ्य मल हिमाला ड्याप धाकि दियो तो निलगिरी परवत साख्छाद भगवान को दरवार मानिंच यो नील परवतम द्रि तो शिदाई नरकमा जान चान नरकमा मते जाने होई न ताड़ी तो यम किंकर है यमराज का किंकर वने का शेवा करूले फलाम को कुर्राले गाड़ भाति बातिन जेले कुड़ुचन दंब घमंडमर मत्सर सब सिद्ध्यमने गरी कुड़ुचन दंड पाई-पाई कन अत्यां पिडिद भाईर अत्यांत दंडनिय भाईर अत्यांत दुखी भाईर अत्यांत क्लिष्ट कस्टलाई भोगी भोगी कन उल्ले नरकमा यातना भोगनु पर शेवा निलगिरी परवद निलगिरी परवद साक्षा बगवान सालक ग्राम को विग्रह स्वरूप हो अवतार हो श स्कंदपुना में बढं गरियेको, भविश्य पुना में, भरा पुना में दियापक कृच आचा जाए परभता जल्फूकर्बाता जाए जन्यलागिरी परभता जल्फूकरता, गवगीरी परभता महिँ आदो मात अने से रजाए पी विश्व करमाले भेत्र प्रवेजगार बज्र कित बज्र भने को शिला, धुंगा, कीड बने को कात्निवला किरो बजला कात्निवरा कीरो भायरा ढूंगालाई सप्पई संक चक्र गदा पदम देविन नमस्य कुरुमादी अवतार हिरू सट्रक बनाई दिन भायो रतिने अरचा बिगरा साक्षा सालग्राम भगबान स्रिकिष्ण को अवतार मानिंच उने सालग्राम को उत्पत्ति भायको प्रसंगा संपुण पुणाहरू मां मक्त कंठले प्रसंगारिये कोचा इस्ता साक्षा स्रिकिष्णा परमात्माल याहिमा ती अनुग्रा गएर आपनो ब्रिम्ब आपनो प्सोरूप आपनो अवतार यो संशार मां छोड़दे रह जानुभो जल्लाई सालग्राम बनिंच अवा मत्त क्रमिक रुप मां अठारे पुरामा सालग्राम बगाबान को कहा कहा चरचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचा अब हामी अलमलीनु हुन्न, अब अलमलीनु हुन्न, भक्त बन्नु परच, परलोका सुधार्णमा लागी हालनु परच, अब देवता खद्न, केदल कणाटक, आंद्र, गुज्राद जानु परदैन, अब बंगाल, उडिसा जानु परदैन, उत्राखंडर, यूपी जानु अब भगवान खोद्न, गंडकी को सिरोभागमा, गंडकी को मुहानु जानु परच, गंडर सेतनया पवित्र जलली, कलकलगरी बगदचिन, हर्दम्चित्त पखाली जन्मभरीका, संकस्टई हर्दचिन, उच्चा परवतका उदाई सिरमा, साक्षात्परब्रम्मले, गरदा द्रिष्टि पवेत्र भगिराइन, श्री गंडकी प्रेमले, उच्चा परवतका उदाई सिरमा, साक्षात्परब्रम्मले, गरदा द्रिष्टि पवेत्र भगिराइन, श्री गंडकी प्रेमले, उने गंडकी का पावन, गर्वस्थलमा विराज्मन भगवान, आव मत पंधीव पदमपुराण को उत्तरखंड को पचत्तरव अध्याय में बढ़न बहें को प्रसंग सुनाओ शुनू श्रीमादेव उभाज भगवान संकर्वन्नुच सालाग्राम को भीजने स्वयं महादेव देभाई देवताय का मने देवताय साक्षत महादेव यह ब्लावद्यां दिनों वहला कल्ले बंदैच्छ वगवान versão कर वकसको महिमा शाल ग्राम रह स सवयम देवाइद्दे महादेव संप्न जगत का स्वयम पस्युपति नाथ स्वयम भूत भाहवन भगवान संकर कैलास निभासि भुले भगवान संकर अब गंड़की रसाल ग्राम को महिमा बताऊनुँचा श्रिमादेव उभाच गंड़के गंड़कायास्तुमाहात्म्यं बक्षेदेवे बिदानता यथा गंगात अथा साच कथिता नगनंदिनी हेमालय परवत गिरिनंदिनी परवत्ति अब सुना गंड़कायास्तुमाहात्म्यं लाख्णिक्या सब्दलिय परवतूदल्या गंड़के लाई रसाधा गंदकी नवाना ओ गंड़काया तुमाह परवत्तुम्यान इतान गंड़के गंड़की महिमादेवे बताऊनुच मुझम सुनाकीm या था गंगात था साच कथिता नगना निनी तीमि गंगा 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 घंगा खरिद्वार अलकानंद भागी रात्ति क्लेंड हन्ठान फ़हन से वो। तरह यो छड़ा यो कुरा छड़ा हेरा मतिमी गंगात्लई समान महीमा बक्यकी सरित प्रवराहा सर्वत पवित्री करोती स्रमत भागवत महापुरामा गंडकी लाइ सरित प्रवराहा वने कोच तो गंडकी को महीमा सुन सालग्राम असिला यत्र जायते बावदात था महात्मम चैवत अश्यास्च कथिता मुनिसत्त महीम सालग्राम असिला यत्र तो गंडकी लाइ स्वयम सालग्राम भगवान बिरादमा उन्च यत्र सालग्राम जा सालागुरामों वा सुझा साला गृrando चुरुम सालागुआ बरहा निसिंग सालागुरामों भासु देप्रद्यम्न अयुद्ध संकस्न बलराम हलधार विष्णू महाविष्णू बैकुंठ विष्णू गोलग साहन। अनन्त राम, लक्ष्मन भरत शत्रुगनादे, मच्यकुर्म बरहानी सिंगा बामर राम परसुरामादे इस अपई चविसे अवतारले अंकित भएका, अनन्त अवतारले अंकित भएका, विविन्न प्रकार का साल ग्राम हरू, गंड की नदी मा पाई छन, साल ग्राम सिला यत् माहात्मयम् पारवती से उद्वी श्रिष्ट को सुन्द है ये पारवति अंड़ ज उद्वी ज स्वेज जर जरायुज तीन प्रकार को स्रिष्टि उन्च जार प्रकार को अंडवड उत्पन्न हुने उम्रेर उत्पन्न हुने पशिनावड उत्पन्न हुने अनि अन्ते जरायुज वने को योचि आमा बाबु को सम्यक पति पत्नी को सम पुरु प्रकृतिर पुरुष्को मिलन बाट उत्मन्न हुने इच्चा प्रकाका जीव संसार मा पईदा हुँचन। यस्य दसन मात्यन पुन्य रूपास्तु पार्वति। इस संपुण जीवहरू लेती गंडकी को दसन गरनाले, साल ग्राम को दसन गरनाले। पुन्य रूप प्राप्ति गर्द चन यस्य दसमातेन पुन्य रूपास्तु पार्वति। इस संपुण जीवहरू लेती गिरिनन्दी। परवत्राज हिमालय की थोरी। स्वयम भगवान चंकर आपनी बामांगी निलाइक कैलास परवत को सिकरमा बड़ा प्रेम पुरुवग साल ग्राम भगवान को महीमा बता हिरनु वाइक वचाँ। उत्तर सातु संभूता गंडकातु महानदी। अब गंडकी कता उत्मन्न वाहिमादी। उत्तर सातु संभूता उत्ता परवत का उधाय सिरमा साक्षात परव्रम्मले। गरदा द्रिष्टि पवेत्र भई बगिरईन स्री गंडकी प्रेमले। उत्तर दिशामा हिमालय का काख मा भगवति गंडकी प्रकड़ हुनु वाहिगोचा। संस्त्मृताम संस्त्मृता नूनम पापम हंत्या नगन्दिनी। परवत्राज हिमालय की छोरी जल्ले गंडकी लाइस्मन गर्चा। गंडकी लाइद गर्चा। नूनम निस्चेनें पापम हंत्या। उसका सारा पाप ना सुन्चन। नेपाली हरो जसकोष्म गरनाले स्मृति गरनाले गरमाई समझनाले पाप नस्ता हुँच तर कामकरू एकातिर कुमलोगो की गंगातिर कुदियू। आमरे बा कुदि गंगाले तारनु उंच वन्युँं गंडकीलाई संवय हन्युद गरियू। गंड किला तिरस्कार गरिऊं भेरी रापती कनाली महाकाली कोशी मेची सब लाई तिरस्कार गरिऊं तिनला लाक मारदेनी मोक्ष प्राप्ति गलाई अन्यत्र भळकिऊं तरह पुरान लेतेसो बंदैना स्वयम सीवजी बन्नुँँच संस्मृता संस्तृता नूनम पापम ह शारा नाराण देव नित्यम तिष्ठति भूति दह लेनुच संस्तृत् के गरनुँँचा यत्र नारणो देवो नित्यम्ति श्ठंति भूति दहा नित्य भगवान विर्याद में हुनुँचा गंड की नीरबासाय गंड की बरदाईने गंड की तनयम बंदे साल ग्रामाय मंगलम कालिका तटका ढूंगा देवता कहलाऊँचन देवता पनी ढूंगो भय जहां बस्नरुचाऊँचन देवता हरुले जसको जल सेचन गर्द चन कालिका तटका ढूंगा शाक्षत भगवान साल ग्राम हुनुचा गंड की निरबासाय गंड की गात जलमा बस्नुचा एस्ता परमाराध्य भगवान नाराण को निवास स्थान पनी मुक्ति छेत्र हो नाराण बस्नुचा मुक्ति नात धामा निलगीरी गोलो कहो स्रिक्रिष्ण को धामा यत्र नाराणो देवो नित्यम तिष्ठती जा बगवान श्यामसुंदर नित्य विराद्मा उनुचा कसरे संक चक्र धरास्तष्य समिपे निवसन तेने गंड की नदिका समिपमा संक चक्र गदा अपद्म धान गयर मेरो प्रहु नित्य विराद्मा उनुचा लैर नोश्य अब किना फ़दनु देवता किना बढ किना आप बड़ी के र एस पाले कुता इंड्याती र कुम्ब में पुञ्यकमन अगा का लेरा आये कोरना मले बंदय चो जानुदाई ना जानुदाई ना पादरणी यह महनुभाव जगत्गुर महरास्तरी का स्त्री मुखारविन्दबाट शर्वेश्च वर साल ग्राम को पावन महिमा बोली का दिन हरुमा पनी हमी नियमीत रुपमा यह कार्यक्रम लाही राखने सों नियमीत्रुप मा नच्छुटाई करा जगदगुरु संदेश कारेक्रम हरेक दिन यह समय मा TV2D टेलिविजेन मा जगदगुरु नेपाल संचार केंद्र को फेस्बुक पेज मा रहामरो यूटुब चेनल मा हेर्न नभुल्नुगला सबगुरु नेपाल संचार केंद्र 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 जगत गुरु देवा